देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में करीब 30,000 किसान अपने खेतों को छोड़ कर सड़कों पर हैं। मुंबई से करीब 150 किलोमीटर दूर नासिक से चला किसानों का यह रेला आजाद मैदान में जमा है। यहां से यह किसान विधानसभा घिरने के लिए निकलेंगे। बताया जा रहा है कि बच्चों की परीक्षा को देखते हुए किसानों ने 11 बजे के बाद प्रदर्शन का फैसला किया है। किसानों के इस कूच को लेकर महाराष्ट्रा में जहां राजनीती गर्म है, वहीं पुलिस भी टेंशन में है। आज 1993 के बम धमाकों की 25 वी बरसी भी हैं। ऐसे में पुलिस के लिए चुनोतियां दोहरी हैं। करीब 45 हजार पुलिस कर्मचारी तैनात किये गए हैं। इसके अलावा SRP और Rapid Action Force को भी अलट पर रखा गया है। पुलिस की कोशिश है कि प्रदर्शन कर रहे किसानों को विधानसभा से 2 किलोमीटर पहले ही रोग दिया जाए। इसको देखते हुए वहां भारी पुलिस बंदोबस्त किया गया है। इस तरह के विडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए साथ ही आप अपने नए आइडिया और अपने पसंद के न्यूज या विडियो हमारे साथ शेयर कर सकते हैं।